हेलो दोस्तों तो मैंने यहाँ एक मिक्सर जार ले लिया यहाँ मैं दो मुट्ठी लहसुन को छील के ली हूँ। एक मुट्ठी में सरसों यानी राई ली हूँ और एक चम्मच मैंने लिया है यहाँ जीरा पा, जीरा लिया है। इसे अच्छे से पानी डाल के एक पेस्ट बना लेंगे। और ये मछली बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस तरीके से मछली बनाई। तो देखिए, पीसने के बाद मैं कटोरी में ले लूँगी। यहाँ मैं मछली को अच्छे से धो ली हूँ। काट के मछली को धो के पानी से फिर छान लेंगे इससे। और ये मछली रेहू मछली है। और ये देखिए, मैंने दो चम्मच उसी मसाले में से इसमें मैं डाल दी हूँ। इसके बाद मैंने हल्दी डाला है एक चम्मच। इसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पर एक चम्मच मिर्ची लाल वाली, एक एक चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे, थोड़ी सी धनिया पाउडर डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, एक चम्मच मैंने क्रश किया हो यहाँ डाला है काली मिर्च और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे तलेंगे। तो देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए और मिक्स करके फिर बनाएँगे। एक बार इस तरीके से आप मछली बनाना, बहुत तरीके से आपने बनाया, पर एक बार इस तरीके से बनाइएगा। तो पूरा को मिक्स करके मैंने एक ले लिया प्लेट में। उसके बाद उसके बाद एक बर्तन चढ़ाई और इसमें हम लोग डालते हैं सरसों तेल। सरसों तेल में ही फ्राई करते हैं और सरसों तेल में ही मछली बनती है। तो ऐसे एक एक कर करके डालेंगे और इसे तलेंगे। और ये मेरे घर नहीं बनता है, अगर आप न्यू व्यूअर हो तो। मेरे सारे सब्सक्राइबर व्यूअर को पता है कि मेरे घर में नॉनवेज नहीं बनता है। मेरी बहन के घर बनता है, तब उन्हीं के घर जाते हैं। जब भी बनाना होता है या चाहे उन लोगों को खाना होता है तो मुझे बुला लेते हैं वो लोग। तो मैं अपनी बहन के घर जाके बनाई तो देखिए मछली को अच्छे से तल लेंगे। ऐसे करके ना टोटल मछली को फ्राई करके निकाल लेंगे। और बहुत लोग मतलब तलते समय ही खा लेते इसे और बहुत लोग ग्रेवी के साथ खाते पर बहुत लोगों को तलने के बाद भी ग्रेवी भी चाहिए खाने में और फ्राई मछली भी चाहिए। तो ऐसे करके आप तल लीजिए और इसके बाद इसमें हम मसाले बनाएँगे और ये फटाफट बन जाएगी मछली, यमी और टेस्टी लगती है। आपको नॉनवेज में और कोई सीखना है ना तो कमेंट ज़रूर करना कि आपको क्या सीखना है। तो चलिए पूरा हम तल के फिर आपको दिखाते हैं। इसके बाद आते हैं मसाले पे। तो देखिए यहाँ मैं जो मसाला पीसी थी राई का ना, वो मसाला ले ली हूँ। यहाँ लगभग वन फोर कप मैंने धनिया लिया है, अच्छी खासी जितनी ग्रेवी चाहिए। धनिया पाउडर दो चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है, दो चम्मच भर के मैंने यहाँ लिया है किचन किंग मसाला, भर के बड़ी चम्मच से लीजिए ग्रेवी के ऊपर कितनी आपको ग्रेवी चाहिए। इसके बाद मैंने डाला है ब्लैक पेपर एंड क्रश किया हुआ, डेढ़ चम्मच मैंने डाला है यहाँ पर क्रश किया हुआ काली मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ डाली है लाल वाली मिर्ची, जितना आपको चाहिए उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें पानी डाल के मिक्स कर देंगे। यहाँ डालेंगे हम पचफोरन। पचफोरन में राई, जीरा, हींग ये सब रहता है। इसके बाद देखिए अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम डाल देंगे इसको चला के। तो मसाले हमने मिक्स किए थे ना, टोटल मसाले डाल देंगे। इसे अच्छे से मसाले को कुक करना है। थोड़ी सी उसी मसाले वाली कटोरी में पानी डाल के इसमें पानी डाल दीजिए।
और जब तक मसाले आपकी अच्छी नहीं बनेगी ना तो मतलब ये मछली अच्छी नहीं बनेगी। जैसे मसाले को चार पाँच मिनट हुआ, उसके बाद मैंने दो बड़े टमाटर काट के मैंने यहाँ डाल दिया, बड़ी साइज़ के डाली फिर इसके बाद इसे अच्छे से पकाए। मसाले अच्छे से पकनी बहुत ज़रूरी होती, खासकर सरसों वाली मसाले। तो पूरी देखिए मसाले अच्छे से कुक हो गई है एकदम। इसके बाद पानी डालेंगे। अब पानी आपके ऊपर है कि ग्रेवी कितनी चाहिए, लेकिन इसकी ग्रेवी पतली होती है, मोटी नहीं होती है। अगर आपको नॉनवेज में और भी कुछ सीखना है, मछली कुछ और तरीके से, कमेंट करके बताइएगा तो मैं आपको रेसिपी ला दूँगी। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पका लिया। पकाने के बाद हम यहाँ डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। नमक डालने के बाद इसे चला लीजिए और इसे अच्छे से उबालिए। जैसे ही थोड़ी सी एक उबाल आती है, दो उबाल, जो तली हुई मछली है ना, सारे हम इसमें डाल देंगे। तो तली तले हुई मछली में से थोड़ा सा निकाल देते हैं हम लोग लोग बहुत ड्राई भी खाते हैं और थोड़ा इसमें डालते हैं। तो इसमें डालने के बाद ना कम से कम इसे पाँच से छः मिनट उबाल आने दीजिए, यानी अच्छे से पकने दीजिए। इसके बाद इसकी गैस बंद करेंगे, क्योंकि मछली डालने के बाद अच्छे से पकेगा नहीं तो अच्छे से बनेगी नहीं। और सबसे ख़ास इसकी टिप्स होती है ना कि इसको मतलब कि अच्छे से मसाले भूनना ज़रूरी इसकी। उबाल आ गया है, मैं ढक दी थी दो चार मिनट के लिए, अच्छे से उबाल आ गया। इसके बाद कसूरी मेथी डाली थी, हो तो डाले, नहीं होगा तब भी चलेगा। इसके बाद धनिया पत्ता काट के डाल दीजिए, जितने आपके पास धनिया पत्ता हो धनिया पत्ता काट के डाल देंगे। और फाइनली हमारी मछली की बन के रेडी हो जाएगी। एक बार इस तरीके से मछली बनाएगा, आपने बहुत तरीके से मछली खाई, एक बार हमारे बिहारी तरीके से मछली खा के देखिए। देखने में मुंह में पानी आएगा तो सोचिए खाने में कैसा लगेगा। तो फाइनली बन के रेडी हो गई। अब हम एक बाउल में निकाल लें। अब क्या है कि हम लोगों की तरफ ना नॉनवेज की बर्तन अलग होती है, तो जो बर्तन हो कम ही बर्तन होती, ज़्यादा नहीं होती है। तो देखिए मैंने एक बाउल में निकाले, आपको जितने पीस खाना है चार पाँच पीस एक बाउल में ये लेंगे। इसके बाद हम लोग चावल ज़रूर खाते हैं, सरसों की जो मछली है उसके साथ चावल लेंगे। देखिए फ्राई किया, मैंने बोला ना फ्राई किया हुआ मछली चाहिए। इसके बाद चाहिए ग्रेवी वाली मछली। इसके बाद आप रोटी रख दीजिए, सलाद रख दीजिए, चावल रख दीजिए। तो ये हो जाएगी फाइनली हमारी बनके बिहारी स्टाइल सरसों वाली मछली रेडी। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और नेक्स्ट नॉनवेज में आपको क्या सीखना है। तो चलिए कर फिर मिलते इसी टाइम।